नमस्कार। काम के दौरान बहुत सारी मुश्किलें आती है, बहुत सारी बाधाएं आती है। आपको बिजनेस के फील्ड में, परिवार के फील्ड में, समाज के फील्ड में, दोस्तों के बीच में कहीं ना कहीं आपको ऐसे डिसीजन लेने होते हैं, प्रभावी डिसीजन लेने होते हैं जो आपकी लाइफ के लिए, आपके परिवार के लिए, आपके बिजनेस के लिए, आपके समाज के लिए सही साबित हो। लेकिन समस्या यहां आती है कि एक अच्छा डिसीजन कैसे लें, एक बेहतर निर्णय, एक गुड डिसीजन कैसे लें। मुश्किल तो आ गई है, अब डिसीजन लेना है तो डिसीजन कैसे लें समझ में नहीं आ रहा। डिसीजन लेने के सिक्स स्टेप है, अगर आप इनको सही तरीके से फॉलो करोगे ना तो आपका डिसीजन बिल्कुल परफेक्ट बैठेगा और आपका टारगेट बिल्कुल अचीव होगा। तो सिक्स स्टेप्स डिसीजन लेने का फॉर्मूला क्या है ये देखिए। सबसे पहले तो आप ये देखिए, आपके पास सामने कोई समस्या आई है या कोई बाधाएं आई है या कोई एक मुश्किल कार्य आया है, तो उसको देखिए आपकी क्या पहले मैंने ऐसे मुश्किल कार्य का सामना किया, क्या पहले ऐसे कोई बाधा मेरे सामने आई, या पहले ऐसे कोई कार्य मेरे सामने आया है। पहले उस कार्य को देखें, क्या पहले मैंने इस कार्य को किया नहीं किया। नया है तो कोई बात नहीं और पुराना है तो अच्छी बात है, क्योंकि आपने पहले उस सिचुएशन से निपट चुके तो उसको नई को निपटने में आपको आसानी होगी। तो सबसे पहले ये देखिए कि आपके पास सामने कोई समस्या आई तो देखिए कि इस समस्या को पहले आपने सोल्व किया है या नहीं किया। अब समस्या आपके सामने आ गई है तो वो समस्या आपके सामने नहीं है तो सेकंड उस समस्या को समझे, उस प्रॉब्लम को समझे, देखे और दिमाग में फिट करे कि यार प्रॉब्लम क्या है, कैसे मुझे सोल्व करनी है, कैसे मुझे दिमाग लगाना है, कैसे मुझे डिसीजन लेना है। उस प्रॉब्लम को समझिए। यूं नहीं कि प्रॉब्लम आपके सामने आई तो आनंद फानंद में आपने डिसीजन ले लिया, मुझे ये करना है, मुझे वो करना है। नहीं, तुरंत क्विक डिसीजन लिया आपने, आनंद फानंद में डिसीजन लिया तो हो सकता है it will be worst for you, आपके लिए बहुत ही गलत साबित हो सकता है। नहीं, पहले उस समस्या को समझे कि कैसे मुझे सोल्व करना है। थर्ड स्टेप, फिर उस समस्या के लिए लक्ष्य तय करें कि मुझे इस समस्या को दूर करने के लिए ये छोटे-छोटे लक्ष्य लेने होंगे। समस्या बड़ी है तो मुझे लक्ष्य भी बड़े लेने होंगे। उन समस्या, उस प्रॉब्लम के लिए टारगेट फिक्स करें। फोर्थ, टारगेट फिक्स करने के बाद में सही फोकस करें।
सिर्फ आप टारगेट लेने से नहीं होगा, उस पर सही फोकस करना पड़ेगा, सही दिमाग लगाना पड़ेगा, तरह तरह का आपको उसके ऊपर फोकस करके आपको उस समस्या को दूर करने के लिए दिमाग लगाना पड़ेगा। आपको रात दिन उस प्रॉब्लम को दूर करने के लिए एक अच्छा डिसीजन ले के और आपको फोकस करना होगा। फोर्थ स्टेप, एक्शन लेना शुरू करें। आपने समस्या को समझ लिया, टारगेट फिक्स कर लिया, फोकस भी कर लिया, फिर आपको उसके ऊपर एक्शन लेना शुरू कर देना होगा। सिर्फ टारगेट लेने से कुछ नहीं होगा, समस्या को समझने से कुछ नहीं होगा, और आपको सिर्फ फोकस करने से नहीं, कुछ नहीं होगा। आपको डिसीजन लिया है ना, तो उसके ऊपर आपको एक्शन लेना शुरू करना होगा, हार्ड वर्क लेना शुरू कर देना होगा। कोई भी डिसीजन लिया है तो उसके लिए हार्ड वर्क लेना शुरू कर दे। हार्ड वर्क करें तभी आपकी समस्या दूर होगी। और लास्ट सिक्स स्टेप, 360 डिग्री का फीडबैक ले। अब आप कहोगे सर 360 डिग्री का फीडबैक क्या है? ये फीडबैक ये है कि अपने आसपास जो भी डिसीजन लिया है आप उसके ऊपर काम कर रहे हो, तो अपने आसपास के लोगों से पूछो कि क्या उसका रिजल्ट पॉजिटिव आ रहा है, क्या आपका फीडबैक बिल्कुल पॉजिटिव आ रहा है, लोग अच्छे से आपका पॉजिटिव दे रहे हैं। अगर आप कोई भी वर्क कर रहे हो, डिसीजन लिया है, उसके ऊपर काम कर रहे हो, तो अगर आपका उसका फीडबैक अच्छा नहीं आ रहा है, नेगेटिव आ रहा है, तो आपको उसमें सुधार करने की जरूरत है। खाली सिर्फ आपने डिसीजन ले लिया है और आप कार्य कर रहे हो, कार्य करने से कुछ नहीं होगा। 360 डिग्री का फीडबैक ले, आसपास लोगों को सबका फीडबैक ले कि क्या आप सही रास्ते पे जा रहे हो। हाँ, अगर आप सही रास्ते पे जा रहे हो, आपका फीडबैक पॉजिटिव आ रहा है, तो आपका डिसीजन बिल्कुल सही है। चलते जाइए, आगे बढ़ते जाइए। तो किसी भी समस्या जब सामने आती है ना, तो ये 6 स्टेप का फॉर्मूला अपनाए कोई डिसीजन लेने के लिए, आप कहीं नहीं रुकोगे।